नमस्कार दोस्तों, इंडिया के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Unacademy पर आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आज हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की इस क्लास में आधुनिक भारत के इतिहास का एक महत्वपूर्ण टॉपिक आपके सामने रखने के लिए जा रहे हैं, जिसका नाम है 1946 के ब्रिटिश भारत के चुनाव। और 1946 के ये ब्रिटिश भारत के चुनाव कहां पर हुए, तो आप लोग ध्यान रखना, ये ब्रिटिश भारत के चुनाव जो है ये बेसिकली केंद्रीय स्तर पर, सेंट्रल लेवल पर जो सेंट्रल असेंबली थी उस केंद्रीय स्तर पर, और उस समय भारत में 11 प्रांत थे, तो प्रांतीय स्तर पर ये चुनाव हुए। केंद्रीय स्तर पर केंद्रीय विधानसभा के चुनाव हुए, जबकि प्रांतीय स्तर पर प्रांतीय विधान परिषदों के चुनाव ये हुए थे। उस समय भारत में 11 प्रांत थे। इससे पहले भारत में जो इलेक्शन हुए वो 1937 के इलेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, जब 1935 के अधिनियम के आधार पर 1937 में भारत में चुनाव हुए और उन चुनाव में 11 में से 8 प्रांतों में कांग्रेस ने सरकार बनाकर एक नया कीर्तिमान स्थापित किया था। और वो, वो आज़ाद भारत से पहले कांग्रेस जो है वो सबसे बड़ी पार्टी बनकर 1937 के चुनाव में उभरी थी। लेकिन, लेकिन 1937 के चुनाव में मुस्लिम लीग किसी प्रांत में सरकार नहीं बना सकी। जब मुस्लिम लीग किसी प्रांत में सरकार नहीं बना सकी तो ये मुस्लिम लीग के लिए एक बहुत बड़ा झटका था। और उसी के बाद मुस्लिम लीग ने द्विराष्ट्र का सिद्धांत प्रस्तुत किया था और उसने कहा था कि हिंदू और मुसलमान दो अलग-अलग समुदाय नहीं बल्कि दो अलग-अलग राष्ट्र हैं और दो राष्ट्र एक साथ नहीं रह सकते। इसी के बाद मुस्लिम लीग ने मार्च 1940 की लाहौर अधिवेशन के अंदर पाकिस्तान का प्रस्ताव पास कर दिया था, मतलब पृथक राष्ट्र का प्रपोजल उन्होंने पास कर दिया था। अब बात आगे बढ़ी, 1940 के बाद भारत में लगातार पृथक राष्ट्र की मांग बढ़ने लगी, हिंदू मुस्लिम दंगे होने लगे, सांप्रदायिकता अपनी चरम पर थी। इन्हीं परिस्थितियों के अंदर गांधी जी के नेतृत्व में 1942 के अंदर भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो जाता है। और आप लोग ध्यान रखना कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस समय सेकंड वर्ल्ड वार चल रहा था। तो अगर सबसे पहले 1946 की मैं पृष्ठभूमि समझूं, अगर मैं आपको पृष्ठभूमि बताने का प्रयास करूं, तो इस समय कांग्रेस जो है वो बेसिकली 1940 में कांग्रेस जो है वो ब्रिटिश सरकार से नाराज है कि उसको पूछे बिना भारतीय सेना को युद्ध में भेज दिया गया था। फिर उसके बाद व्यक्तिगत सत्याग्रह, उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हो चुका है। तो कांग्रेस जो है अब भारत छोड़ो आंदोलन के माध्यम से देश की सबसे बड़ी लीडरशिप के रूप में उभर के सामने आ रही है। लेकिन इसी समय उसकी प्रतिद्वंदी जो है वो कहीं ना कहीं मुस्लिम लीग बन चुकी है। और मुस्लिम लीग जो है, मुस्लिम लीग अब पृथक राष्ट्र से कम किसी बात पर सहमत नहीं हो रही है और उसे, उसके इसी पृथक राष्ट्र के मूवमेंट को हम पाकिस्तानी आंदोलन कहते हैं।
अभी तक जो है पृथक राष्ट्र के लिए अंग्रेजों ने खुलकर कुछ नहीं बोला था। अब 1945 में जैसे ही सेकेंड वर्ल्ड वार खत्म हुआ, उस सेकेंड वर्ल्ड वार के खत्म होने के बाद ब्रिटेन के अंदर चुनाव हुए और चुनाव के अंदर ब्रिटेन के अंदर लेबर पार्टी की सरकार बनी और एटली उसके प्रधानमंत्री बने। और जैसे ही एटली पीएम बने, उन्होंने तत्कालीन भारतीय वाइसरॉय वेवेल को ये निर्देश दिए कि भारत में भी प्रोविंशियल और सेंट्रल इलेक्शंस कराए जाएं। इस क्रम में आपको पता होगा कि 19 सितंबर 1945 को, ध्यान रखना, 19 सितंबर 1945 को उस समय भारत में वाइसरॉय थे वेवेल, और ध्यान रखना इससे पहले वेवेल प्लान फेल हो चुका है। तो 19 सितंबर 1945 को तत्कालीन भारतीय वाइसरॉय वेवेल ने घोषणा की कि अब भारत में जल्दी ही प्रोविंशियल और सेंट्रल इलेक्शन होंगे और इसकी डेट दी गई दिसंबर 1945 और जनवरी 1946। मतलब ये जो इलेक्शन होने हैं ये कब होंगे? दिसंबर के अंतिम सप्ताह से लेकर जनवरी 1946 तक होंगे। इसलिए जनरली ये चुनाव 1946 के माने जाते हैं, लेकिन इसकी प्रक्रिया जो है वो बेसिकली 1945 के लास्ट महीने में शुरू हो जाती है। हम कहते हैं यहां पर 1946 के ब्रिटिश भारत के चुनाव। अब आप देखिए 1946 का जो ब्रिटिश भारत में प्रोविंशियल और सेंट्रल इलेक्शन हो रहे हैं, उस समय कांग्रेस के सबसे बड़े कद्दावर नेता जो है वो बेसिकली जवाहरलाल नेहरू है। सुभाष बाबू जो है वो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संघर्ष में सिंगापुर, जापान वहां पर है और वो एक अलग संघर्ष कर रहे हैं। उनकी इस समय तक जो है उनकी, अ, मृत्यु के समाचार आ चुके होते हैं, हालांकि ये आज तक कंफर्म नहीं हो पाया। गांधी जी कहीं ना कहीं इस समय कम एक्टिव हैं। सरदार पटेल और नेहरू कांग्रेस में सबसे अधिक सक्रिय है, लेकिन उस समय कांग्रेस की अध्यक्षता जो है वो मौलाना आजाद के पास में थी। इसलिए 1945 के अंदर जब इलेक्शन की घोषणा हो रही है तब मौलाना आजाद जो है वो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं। कुल मिला के मैं कहना चाहूंगा कि उस समय कांग्रेस में बड़े लीडर के रूप में मौलाना आजाद, जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल थे, सी राजगोपालाचारी थे। वहीं दूसरी ओर मुस्लिम लीग जो है वो कांग्रेस की सबसे बड़ी प्रतिद्वंदी पार्टी बनकर उभरी। और जब मुस्लिम लीग सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है, मुस्लिम लीग कांग्रेस के अपोनेंट के अंदर, तो मुस्लिम लीग का उस समय सबसे बड़ा लीडर जो है वो बेसिकली मोहम्मद अली जिन्ना है। और यहां पर आप लोग ध्यान रखना, ये, अ, उस समय के भारत के अंदर मुस्लिम लीग का जो मेन एजेंडा चुनाव का था वो यही था कि वो कैसे करके एक पृथक राष्ट्र की स्थापना करना चाहती है।
अब पृथक राष्ट्र की उसकी स्थापना के अंदर 1946 के चुनाव इस मायने में महत्वपूर्ण होंगे कि उससे मुस्लिम सीटों का कितना प्रतिशत वोट मिलता है या कितनी प्रतिशत सीटें उसे मुस्लिम सीट्स में मिलती है, ये उसका मुख्य आधार था। अब आप देखिए 1946 में इलेक्शन हुए और 1946 के अंदर जो इलेक्शन हुए उन इलेक्शंस में, उन चुनाव के अंदर सबसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि 1946 के चुनाव संपन्न हुए और 1946 के जब चुनाव संपन्न होते हैं उस समय आप लोग ध्यान रखना भारत में सांप्रदायिक दंगे तेज गति से बढ़ रहे थे। लेकिन इन्हीं दंगों के मध्य, इसी खराब माहौल के अंदर, इसी भारत छोड़ो आंदोलन के मूवमेंट के समय, इसी पाकिस्तानी आंदोलन के समय ये चुनाव होते हैं और इस समय तक ब्रिटेन भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर से काफी परेशान था, इसलिए वह भारतीय मुद्दे का कोई ना कोई हल निकालना चाहता था। अब सबसे पहले हम एक एनालिसिस करें कि 1946 का जो इलेक्शन हुआ उस इलेक्शन में, जैसा कि मैंने पहले कहा कि इलेक्शन दो लेवल पर है, ये सेंट्रल लेवल पर भी था एवं ये इलेक्शन प्रांतीय स्तर पर भी था, मतलब प्रोविंशियल लेवल पर भी ये इलेक्शन है। अब इन इलेक्शन में अगर उस समय की दो सबसे बड़ी पार्टियों का एनालिसिस करें तो दो पार्टियां उस समय सबसे बड़ी बनकर जो उभरी है वो है कांग्रेस और मुस्लिम लीग। मैं कहना चाहूंगा कि 1937 के चुनाव में भी कांग्रेस ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था और उसने 11 में से 8 प्रांतों में सरकार बनाई थी और 1946 के चुनाव के अंदर भी वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करती है और वो 11 में से 9 प्रांतों में सरकार बनाती है। लेकिन उससे भी ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस जो है वो कहीं ना कहीं मुस्लिम लीग ने अदा की, क्योंकि जहां वो 1937 में बहुत कम थी, किसी प्रांत में वो सरकार नहीं बना पाई थी, 1946 में उसने काफी अच्छे वोट भी प्राप्त किए और उसने दो प्रांतों में सरकार भी बनाई। अब मैं उसका एनालिसिस आपके सामने करूं तो 1946 का जो इलेक्शन हुआ उसमें कांग्रेस की स्थिति क्या थी। सबसे पहले चूंकि कांग्रेस उस समय की सबसे बड़ी पार्टी है तो कांग्रेस ने क्या किया, तो आप लोग ध्यान रखना, कांग्रेस ने 1946 के 1946 के चुनाव में 91% गैर मुस्लिम वोट जो थे, नॉन मुस्लिम वोट्स जो है, उस गैर मुस्लिम वोटों का 91% किस अकेली पार्टी ने प्राप्त किए? उत्तर होगा कांग्रेस। मतलब कांग्रेस ने 91% गैर मुस्लिम वोट प्राप्त किए। ये बहुत बड़ी बात थी, नंबर एक। नंबर दो, उसने नंबर दो, उस समय चूंकि सेंट्रल असेंबली का चुनाव भी था तो केंद्रीय सभा की टोटल सीट थी 102 और उस एक दो, एक सौ दो सीट में से कांग्रेस ने सत्तावन सीटों पर विजय प्राप्त की। कुछ बुक्स में ये डाटा 59 है। कुल मिला के आपको ध्यान रखना है कि कांग्रेस ने 1946 के इलेक्शन में सेंट्रल असेंबली की कुल 102 सीटों में से सत्तावन सीटें प्राप्त की, 51 सीटें, मतलब 50% से ज्यादा सीटें जो है वो कांग्रेस के पास में है। या कुछ बुक्स में 59 दिया हुआ है, लेकिन आपको उसमें ध्यान रखना, ये आंकड़ा पूछेगा नहीं। कुल मिलाकर मैं कह सकता हूं कि सेंट्रल असेंबली की 102 में से सत्तावन सीटें जो है वो अकेले किसने प्राप्त की, तो उत्तर होगा कांग्रेस ने प्राप्त की। तीसरा पॉइंट जो होगा वो होगा कि उस समय भारत में कितने प्रांत थे? 11 प्रांत। उस समय भारत में टोटल 11 प्रोविंसेस थे। ये 11 प्रांत मतलब ब्रिटिश भारत के जो 11 प्रांत हैं, उन 11 प्रांतों में नाम आता है किसका? बंगाल, असम, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार, संयुक्त प्रांत, बॉम्बे, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, पंजाब, सिंध, ऐसे करके 11 प्रांत थे। उन 11 प्रांतों की टोटल जो प्रांतीय विधान परिषद की सीटें थी, उस समय विधान परिषद कहते थे लेजिस्लेटिव काउंसिल्स, उन विधान परिषद की कुल सीट जो थी वो बेसिकली जितनी कुल सीट थी उस कुल सीट में से 923 सीटें अकेले कांग्रेस ने प्राप्त की थी। मतलब जैसे आज हम कहते हैं एमएलए, उस समय एमएलसी था, तो उसमें टोटल जो विधान परिषद की सीटें हैं उनमें से 923 सीटें अकेली कांग्रेस ने प्राप्त की, जो उसकी एक बहुत बड़ी सफलता थी। और यही कारण है कि जब 11 प्रांतों में इतनी सीटें प्राप्त करती है तो 11 प्रांतों में कांग्रेस जो है आठ प्रांतों में, आठ प्रांतों में कांग्रेस ने स्पष्ट बहुमत प्राप्त किया। कांग्रेस ने आठ प्रांतों में स्पष्ट बहुमत प्राप्त किया। ये आठ प्रांत वो होंगे जहां पर आज पाकिस्तान नहीं है, मतलब बॉम्बे, उड़ीसा, बिहार, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत, ये जो भारत का मध्य वाला पार्ट है या दक्षिण भारत है, वहां पर कांग्रेस का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था। तो यहां पर आठ प्रांतों में कांग्रेस ने स्पष्ट बहुमत प्राप्त किया, इसलिए आठ प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनती है। आठ प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनती है।
और प्लस एक प्रांत, और एक प्रांत कौन सा होगा? तो एक प्रांत जो है वो बेसिकली पंजाब है। पंजाब है, पंजाब के अंदर ध्यान रखना सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है मुस्लिम लीग। पंजाब में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है मुस्लिम लीग। और लेकिन, लेकिन बहुमत मुस्लिम लीग के पास नहीं था, इसलिए जो अदर पार्टीज थी, अदर पार्टीज में कौन? कांग्रेस, यूनियनिस्ट पार्टी और अकाली दल, ये जॉइंट होकर एक गठबंधन सरकार बनाते हैं और हयात को मुख्यमंत्री बना देते हैं। अब आप देखिए यहां पर मतलब पंजाब में कांग्रेस की लीडरशिप में, सॉरी कांग्रेस के नेतृत्व में गठबंधन सरकार जरूर बनती है, लेकिन मुख्यमंत्री कांग्रेस का ना होकर यूनियनिस्ट पार्टी का होता है। ये बिंदु भी आप यहां पर ध्यान रखोगे। तो यहां पर एक पॉइंट ये भी ध्यान देना है, वापस रिपीट कर रहा हूं कि कांग्रेस ने टोटल 91% गैर मुस्लिम वोट प्राप्त किए। सेंट्रल असेंबली में 102 में से 57 सीटें उसने प्राप्त की, 11 प्रांतों में से 8 प्रांतों में स्पष्ट बहुमत प्राप्त किया और एक प्रांत में उन्होंने मुस्लिम लीग को रोकने के लिए अकाली दल एवं यूनियनिस्ट पार्टी के साथ मिलकर एक यहां पर गठबंधन सरकार बनाई। कुल मिला के अगर कांग्रेस अपने नतीजों को देखे तो कांग्रेस के नतीजे शानदार थे और यही कारण है, आपको पता होगा 1946 के अंदर इन्हीं चुनाव के आधार पर संविधान सभा का चुनाव होगा और संविधान सभा में तीन सौ नवासी सीटों में से कांग्रेस को 208 सीट मिलती है। और मैं तो ये कह सकता हूं कि ब्रिटिश भारत जो था उसकी सबसे अधिक सीटें जो है कांग्रेस को मिलती है। कारण कि जो संविधान सभा के चुनाव होंगे वो डायरेक्ट इलेक्शन नहीं थे, वो 1946 के आधार पर ही होंगे। और चूंकि 1946 में कांग्रेस की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी तो जाहिर सी बात है आगे भी संविधान सभा में भी चूंकि चुनाव इसी बेस पर हुआ, इसलिए सबसे अधिक 208 सीटें किस अकेली पार्टी को प्राप्त हुई, तो उत्तर होगा कांग्रेस पार्टी को। तो एक पॉइंट तो ये ध्यान रखना कि कांग्रेस जो है सबसे सफल पार्टी थी 1946 के चुनाव के अंदर। अब दूसरा हम देखें उसके बाद में, हाँ एक चीज और कहना चाहूंगा आपको कि यहां पर छोटी पार्टियों का सफाया हो गया, जो 1937 में उभरी थी उनका सफाया हो चुका है। केवल पंजाब को हम छोड़ दें तो बाकी सब जगह स्थिति बहुत कमजोर है। अब हम दूसरा पॉइंट और देखें मुस्लिम लीग का, कि 1946 के चुनाव में मुस्लिम लीग की परफॉर्मेंस क्या थी।
मुस्लिम लीग की। और ध्यान रखना 1946 के चुनाव को मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बनने का एक स्तंभ मान लिया था। मतलब मुस्लिम लीग और जिन्ना ये मान चुके थे कि 1946 के इलेक्शन में यदि वो मुस्लिम सीटों को जीतने में सफल रहे तो इस बात का ठप्पा लग जाएगा कि मुस्लिम लीग भारत में मुसलमानों की एकमात्र प्रतिनिधि है। और चूंकि मुस्लिम लीग मुसलमानों की एकमात्र प्रतिनिधि है और यदि वो सबसे अधिक सीटें प्राप्त कर लेती है तो कल को मुस्लिम लीग ये दृढ़तापूर्वक कह सकेगी कि हमें पृथक राष्ट्र चाहिए। अब आप देखिए, अगर मुस्लिम लीग की बात करूं तो मुस्लिम लीग का उस समय नेता सबसे बड़ा कौन है? तो उस समय सबसे बड़े नेता हैं मोहम्मद अली जिन्ना एवं लियाकत अली। ध्यान रखना, पाकिस्तान बनने पर लियाकत अली पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री बनता है और मोहम्मद अली जिन्ना गवर्नर जनरल बनता है पाकिस्तान का। अब यहां पर देखिए कि 1946 का चुनाव मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग का नाम था ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, तो इसका नाम आप देखोगे जगह जगह पर all India Muslim League, AIML के नाम से आएगा। उस AIML ने चुनाव किसके लीडरशिप में लड़ा? तो उत्तर होगा मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली। दूसरा पॉइंट, मुस्लिम लीग का चुनावी आधार क्या था कि मुस्लिम लीग ने किस आधार पर चुनाव लड़ा? तो मुस्लिम लीग की पूरी कैंपेन इस बात पर रही कि हमें पृथक राष्ट्र चाहिए। मतलब उसका पूरा मूवमेंट जो है वो बेसिकली पाकिस्तानी आंदोलन पर आधारित था, पाकिस्तानी आंदोलन पर आधारित था। ये बात भी आप यहां पर ध्यान रखें। उसके बाद में तीसरा पॉइंट, अगर मैं कहूं कि मुस्लिम लीग, आप लोग ध्यान रखना, मुस्लिम लीग ने मुस्लिम वोटों का, मुस्लिम लीग ने, मुस्लिम लीग ने टोटल जो मुस्लिम वोट थे उन टोटल मुस्लिम वोटों का कितना प्रतिशत प्राप्त किया? तो 86.6%, अर्थात लगभग 87% वोट जो है, देखो गैर मुस्लिम वोट प्राप्त हुए 91% किसको? कांग्रेस को। और यहां पर मुस्लिम वोटों का 86.7%, लगभग 87% वोट जो है वो किसको प्राप्त हुए हैं? अकेली मुस्लिम लीग को। इसका मतलब ये ठप्पा लगा कि मुस्लिम लीग मुसलमानों की सबसे बड़ी प्रतिनिधि है। किस चुनाव के माध्यम से? 1946 के चुनाव के माध्यम से। साथ ही साथ केंद्रीय व्यवस्थापिका में, जिसको हम सेंट्रल असेंबली कहते हैं, उस केंद्रीय सभा में मुस्लिम लीग ने 102 सीटों में से 30 सीटें जीती, ये उसकी बड़ी सफलता है, ध्यान रखना। वहां कांग्रेस ने सत्तावन जीती है और मुस्लिम लीग ने कितनी जीती है? 30 सीटें यहां पर जीतने में सफल प्राप्त की। एक बात और ध्यान रखना कि उस समय पूरे तमाम राज्यों की, अगर राज्यों की बात करें, प्रांतों की बात करें, तो राज्यों की जो विधान परिषदें थी उन विधान परिषदों में टोटल जो सीट रिजर्व थी वो 492 सीट थी। पूरे भारत के 11 प्रांतों को मिलाकर जो टोटल रिजर्व सीट मुसलमानों के लिए थी वो कितनी थी? वो थी 492। उस 492 सीट में से लगभग 425, कुछ जगह पर चार सौ उनतीस दिया हुआ है, 425 सीट जो है अकेली मुस्लिम लीग जीतती है। मतलब चार सौ बानवे सीटों का 87% जो है वो किसके पास आता है? मुस्लिम लीग के पास। तो आप देख सकते हो यहां पर कि मुस्लिम लीग ने बड़ी सफलता प्राप्त की है। मुस्लिम लीग ने बड़ी सफलता प्राप्त की क्या कि जो रिजर्व सीट थी, जो रिजर्व सीट थी उस रिजर्व सीट का four eighty, four ninety two total reserve seat है और उस 492 में से उसने किसी और मुस्लिम पार्टी को जीतने नहीं दिया और उसमें से 425 सीटें अकेली मुस्लिम लीग जीतती है। ये उसका ये कहने का एक बड़ा आधार बन गया कि वो मुसलमानों की सबसे बड़ी पार्टी है। सबसे बढ़कर आप देख ध्यान रखना, मुस्लिम लीग ने 3 प्रांतों में उसकी सरकार बनने की पूरी पूरी संभावना थी। क्यों? क्योंकि मुस्लिम लीग ने पंजाब के अंदर सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, सिंध के अंदर भी उसने परफॉर्मेंस बहुत अच्छा किया और बंगाल के अंदर भी उसका परफॉर्मेंस अच्छा था। तो ध्यान रखना, 3 प्रांत जहां उसका परफॉर्मेंस सबसे अच्छा था वो था पंजाब, सिंध और बंगाल। उसको झटका लगता है उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में, जहां खान अब्दुल गफ्फार खान साहब जो है वो सरकार बना लेते हैं कांग्रेस की लीडरशिप के अंदर। तो यहां पर ध्यान रखना, 3 प्रांतों में कांग्रेस सबसे बड़ी, सॉरी मुस्लिम लीग 3 प्रांतों में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है। वो 3 प्रांत है पंजाब, सिंध और बंगाल। और जब ये 3 प्रांतों में सबसे बड़ी सरकार बना, सॉरी 3 प्रांतों में मुस्लिम लीग सबसे बड़ी पार्टी बनती है, तो यहां पर पंजाब में सबसे बड़ी पार्टी तो थी, लेकिन बहुमत मुस्लिम लीग के पास नहीं था। यहां पर कांग्रेस ने अकाली दल और यूनियनिस्ट पार्टी के साथ मिलकर के, यूनियनिस्ट पार्टी के साथ मिलकर के मलिक खिज्र हयात खां, के नेतृत्व में सरकार बना लेती है, मलिक खिजर हयात खां। तो ध्यान रखना यहां पर यह बिंदु भी आप ध्यान में रखोगे, किसकी लीडरशिप में सरकार बनती है? खिजर हयात खां के। कहां पर? पंजाब में। खिजर हयात खां किस पार्टी से थे? तो यूनियनिस्ट पार्टी से थे। इसी प्रकार आप देखोगे, अगर आपसे पूछे कि पंजाब में टोटल सीटें 175 थी, उसमें से 88 सीटें जीतना जरूरी था। मुस्लिम लीग के पास 73 सीट थी। पंजाब में मुस्लिम लीग के पास 73 सीट थी, चाहिए थी 88, ये पूरा नहीं कर पाई। तो वहां पर पंजाब के अंदर अकाली दल, कांग्रेस और यूनियनिस्ट पार्टी मिलकर के गठबंधन सरकार बना लेती है। मतलब पंजाब में मुस्लिम लीग को सरकार नहीं बनाने देते हैं, और जब नहीं बनाने देते हैं तो यहीं से मुस्लिम लीग और ज़्यादा नाराज होती है। जिन दो प्रांतों में उसकी स्पष्ट सरकार बनी वो था सिंध और बंगाल। तो ये बिंदु भी आप यहां पर ध्यान रखोगे। कुल मिला के जो एनालिसिस होगा वो क्या होगा कि ब्रिटिश भारत में 11 प्रांत थे। उन 11 प्रांतों में से 8 प्रांतों में, वो 8 प्रांत कौन से हैं? तो वो 8 प्रांत है आपका असम, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत, बॉम्बे, बॉम्बे, मद्रास, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, 8 ये हो गई। इन 8 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनती है, जबकि पंजाब में गठबंधन सरकार बनाती है कांग्रेस, यूनियनिस्ट पार्टी और अवामी लीग के साथ। और 2 प्रांतों में मुस्लिम लीग की सरकार बनती है, और वो 2 प्रांत हैं, एक तो आपका सिंध और दूसरा बंगाल। अब यहां पर आपका मोटा-मोटा एनालिसिस सामने आ चुका है कि 1946 की बात है, हमारे देश की आज़ादी और विभाजन से एक साल पहले की। लेकिन यहां पर तस्वीर काफ़ी कुछ तक साफ हो गई कि जब बंगाल और सिंध जैसे क्षेत्रों में मुस्लिम लीग की सरकार बनती है तो वहां पर जो सांप्रदायिक दंगे हैं वो और तेज गति से बढ़ जाते हैं, वो और अधिक बढ़ जाते हैं। जब वो सांप्रदायिक दंगे और अधिक बढ़ जाते हैं तो आप लोग ध्यान रखना कि कहीं ना कहीं जो पाकिस्तानी मूवमेंट है वो और अधिक जोर पकड़ लेता है। मुस्लिम लीग को ये कहने का मौका मिल जाता है कि उसे मुस्लिम आरक्षित सीटें जो है उसका लगभग 87% उसको प्राप्त हुआ है। इससे उसका मनोबल बढ़ता है और वह अपनी द्विराष्ट्र के सिद्धांत पर और ज़्यादा तेज गति से आगे बढ़ती है। मैं कुल मिला के ये कह सकता हूं कि 1946 के जो चुनाव हुए, उन 1946 के चुनाव में निश्चित रूप से कांग्रेस भारत की सबसे बड़ी पार्टी फिर एक बार बनके उभरती है। लेकिन मुस्लिम लीग ने जिस प्रकार से एक नई एंट्री की, क्योंकि 1937 में वो किसी प्रांत में सरकार नहीं बना पाई थी। 1937 में वो आरक्षित सीटों में बहुत कम सीटें जीत पाई थी, लेकिन जिस प्रकार उन्नीस सौ, 1946 में मुस्लिम लीग री एंट्री करती है, दो प्रांतों में सरकार बनाती है, एक प्रांत में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है पंजाब के अंदर, और वो मुसल-, मुस्लिम आरक्षित सीटों की सबसे अधिक सीटें जीतने में जिस प्रकार सफल होती है, उसे ये कहने का आधार मिल जाता है कि वही भारत के मुसलमानों की असली प्रतिनिधि है। इसलिए यहां से जो पाकिस्तानी आंदोलन है वो और अधिक तेज हो जाता है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि 1946 के इन्हीं चुनाव के बाद में ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली जो है कैबिनेट मिशन को भारत में भेजता है, और कैबिनेट मिशन जो था उसमें ब्रिटिश सरकार के तीन कैबिनेट मंत्री हिंदुस्तान में आते हैं, और वो तीन जो है एक प्लान पेश करते हैं जिसे कैबिनेट प्लान कहते हैं। ध्यान रखना, उसी कैबिनेट मिशन के अंतर्गत ही भारत में संविधान सभा के गठन होने का प्रावधान था, और यह कहा गया कि ब्रिटिश भारत में प्रत्यक्ष चुनाव नहीं होगा, बल्कि 1946 के चुनाव को ही आधार बनाया जाएगा और संविधान सभा में जिसका बहुमत होगा उसकी अंतरिम सरकार बनेगी। तो आप देखिए, अगर 1946 को आधार बनाया जाएगा तो निश्चित रूप से संविधान सभा में कांग्रेस को बहुमत मिलने वाला था। और जुलाई 1946 में यह स्पष्ट हो गया जब कांग्रेस ने 208 सीटें प्राप्त करके उसने संविधान सभा में बहुमत प्राप्त कर लिया। जैसे कांग्रेस बहुमत प्राप्त करती है, इससे, इससे मुस्लिम लीग और अधिक चिढ़ जाती है। हालांकि मुस्लिम लीग को भी काफी अच्छी सीटें 73 के आसपास उसको मिलती है, लेकिन उसको पता था कि भारत का जो संविधान बनेगा वो कांग्रेस की पसंद का होगा। इसलिए यहां से मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य जो संघर्ष है वो और अधिक बढ़ जाता है, वो संघर्ष और अधिक बढ़ जाता है। और उसका नतीजा ये होता है कि अब भारत की आजादी के साथ-साथ जो पृथक राष्ट्र का आंदोलन था वो और तेज गति से शुरू हो जाता है, और इसकी अंतिम परिणति जो है वो बेसिकली भारत के विभाजन के रूप में होती है। तो मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि 1946 के चुनाव में निश्चित रूप से इन चुनाव ने यह तय कर दिया कि अंग्रेजों के जाने के बाद भारत की सत्ता कांग्रेस के हाथों में होगी। लेकिन 1946 के चुनाव ने यह भी तय कर दिया कि अब मुस्लिम लीग मुसलमानों की सबसे बड़ी पार्टी है, इस नाते जो उसका पृथक राष्ट्र का आंदोलन चल रहा है वो कहीं ना कहीं सही है। इसी को आधार बनाकर जिन्ना हठधर्मिता पर आ जाएगा और भारत का विभाजन अनिवार्य हो जाएगा। तो दोस्तों, आज मैंने जो आपको क्लास ली 1946 के इलेक्शन पे, आप लोग ध्यान रखना 1946 के चुनाव ने कहीं ना कहीं मुस्लिम लीग जिस प्रकार से सबसे बड़ी पार्टी मुस्लिम समुदाय के मध्य बनकर उभरती है, उसने भारत विभाजन के रास्ते को और ज़्यादा प्रशस्त कर दिया था। तो ये 1946 के चुनाव भी आपको समझने चाहिए। हालांकि इसका एक दूसरा पक्ष बड़ा सकारात्मक है कि 1946 के चुनाव में कांग्रेस जो है 9 प्रांतों में सरकार बनाने में सफल हो जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस 1937 में ये एनालिसिस कर देती कि बंगाल, पंजाब, सिंध में वो सरकार क्यों नहीं बना पा रही है, तो शायद ऐसी नौबत नहीं आती। लेकिन ऐसा आर्थिक सामाजिक कार्यक्रम कांग्रेस ने भी शायद तैयार नहीं किया था। शायद कांग्रेस भी अभी इस, इस प्रकार के विचारों में थी कि भारत का विभाजन नहीं होगा। लेकिन 1944 की परिस्थितियां जिस प्रकार से आगे उभरी और 1946 के जो चुनाव हुए, उन चुनावों ने आज़ादी के साथ-साथ विभाजन का रास्ता भी प्रशस्त कर दिया। तो दोस्तों, आज इतना ही, कल फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।